गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं ARVIND KUMAR SINGH स्वागत करता हूं आप सभी लोगों का SHIVRAJ MATHS CLASSES में। मित्रों, पिछले वीडियो में हमने पढ़ा था करणी पर आधारित क्वेश्चंस, ऐसे क्वेश्चंस बेस्ड जो थे SURDS पे, RADICALS पे और अंडर रूट पे। उसमें फर्स्ट टाइम हमने पढ़ा था कि जब पूरी की पूरी राशि करणी के अंदर हो और प्लस के साथ हो, यानी योगफल के रूप में हो और अनंत पदों तक हो। लेकिन आज हम आपके लिए सेकेंड टाइप लेके आए हैं और सेकेंड टाइप है जब पूरी की पूरी राशि करणी के अंदर हो और अंतर के रूप में हो, मतलब कि डिफरेंस के रूप में हो, माइनस के रूप में हो, नेगेटिव साइन उसमें लगा हो और वो भी अनंत पदों तक हो। जैसे कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं क्वेश्चन फर्स्ट लिखा हुआ है, है ना, कि under root two minus under root two, फिर माइनस अंडर रूट टू, फिर minus dot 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 infinite तक। इस तरह के क्वेश्चन को कैसे करेंगे, पिछली वीडियो में हमने प्लस वाले के लिए कहा था, अगर आपने उसको नहीं देखा है तो आप डिस्क्रिप्शन में जा करके उस वीडियो को जरूर देख सकते हैं। <clears throat> देखिए यहाँ पे इसको हम पहले ट्रेडिशनल मेथड से करते हैं, जैसे कि हम लोगों ने अपने स्कूल में पढ़ा था। पहले हम क्या करेंगे, root two minus root two, फिर माइनस, फिर root two dot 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 infinite तक है, इसको हम एक्स मान लेंगे। पूरी की पूरी राशि को, पूरे एक्सप्रेशन को हम एक्स मान लेंगे। इसके बाद क्या होगा कि ये जो पहला अंडर रूट है, इसके बाद इसके अंदर में दो है तो अंडर रूट टू लिखेंगे, और फिर इसके बाद जो माइनस में root two minus root two minus ये इन्फिनाइट तक है, तो ये इसी की तरह है, इसलिए इसको हम एक्स लिख लेंगे यहाँ पे, ठीक है ना। तो अंडर रूट टू ये रहा और फिर माइनस ये under root two under root two infinite तक सीरीज है, तो इसको हमने एक्स माना, ये देखिए रहा एक्स, तो इसको एक्स लिखा, बराबर का साइन लगाया, और ये हम जो एक्स माने थे वही एक्स यहाँ पे लिख दिया। अब दोनों पक्षों का वर्ग कर देंगे, स्क्वायरिंग बोथ साइड। स्क्वायर करने पे इधर स्क्वायर लगेगा, इधर भी स्क्वायर लगेगा, करणी पे स्क्वायर जब लगेगा तो इसका रूट हट जाएगा, ये इसका रूट हट जाएगा, यहाँ हट गया, देखिए टू माइनस एक्स हो गया और ये एक्स स्क्वायर है। अब हम क्या करेंगे, एक्स स्क्वायर को एक्स स्क्वायर रहने दी, इस एक्स को उधर ट्रांसपोज किया प्लस एक्स, इसको उधर किया माइनस दो, क्योंकि यहाँ प्लस है, बराबर जीरो, ठीक है। अब इसका फैक्टर कर लेंगे, फैक्टर ऐसा करेंगे कि जोड़ घटा के एक आए, यहाँ पे देखिए एक है, यहाँ भी गुणांक एक है, तो हमको इसका फैक्टर करना है, तो दो इकाई दो आ रहा है, और दो में से अगर हम एक माइनस करें तो एक आ रहा है, यहाँ पे एक ही लाना था, जोड़ घटा के बीच वाला आना चाहिए। इसको बोलते हैं कि मिड टर्म को स्प्लिट करके, ठीक है ना, मध्य पद को दो भागों में तोड़ के गुणनखंड करना, ये प्रोसेस है। यहाँ पे हो गया एक्स स्क्वायर, ये प्लस का प्लस लिखा, ये की जगह हमने स्प्लिट किया टू माइनस वन से, टू माइनस वन वन ही आएगा, एक्स का एक्स लिखा, माइनस टू को टू लिखा, इक्वल टू जीरो, ठीक है। फिर होगा एक्स स्क्वायर प्लस ये टू और एक्स का multiply two x minus one x का माइनस वन एक्स और माइनस टू इंटू वन लिख सकते हैं, क्योंकि दो का ही दो ही होगा, बराबर जीरो, राइट। आगे देखते हैं इनमें इनमें कॉमन क्या है, इन दोनों में एक्स कॉमन है, एक्स ले लिया तो यहाँ पे एक एक्स बचा, प्लस यहाँ पे टू बचा, फिर माइनस वन यहाँ पे भी है, माइनस वन यहाँ पे भी है, दोनों माइनस वन कॉमन लिया, क्या बचा एक्स, और यहाँ बीच में प्लस हो जाएगा क्योंकि दोनों जगह माइनस है तो दोनों जगह माइनस हट जाएगा, यहाँ प्लस हो जाएगा, प्लस टू बराबर जीरो, ठीक है। अब देखिए एक्स प्लस टू और एक्स प्लस टू दोनों में कॉमन है, तो हमने यहाँ एक्स प्लस टू लिखा, इसके बाहर एक्स है और इसके बाहर माइनस वन है, तो इसे भी हमने एक्स माइनस वन अगले ब्रैकेट में लिख लिया, ये हमारा फैक्टर हो गया, ठीक है ना।
अब ये इन दोनों का गुणनखंड, इन दोनों का प्रोडक्ट जीरो है, इसका मतलब ये है कि या तो ये जीरो होगा या फिर ये जीरो होगा। तो हम करते हैं x प्लस टू बराबर जीरो, तो x बराबर क्या आ गया, माइनस टू, क्योंकि ये इधर जाके माइनस हो गया, ये माइनस वैल्यू आ गई, इसको अमान्य कर देंगे क्योंकि करणी में कभी भी <clears throat> जो संख्या है वो हमारी ऋणात्मक नहीं आनी चाहिए उसका मान, क्योंकि वो क्या है, आ, काल्पनिक मान हो जाता है। हमें यहाँ पे धन वैल्यू चाहिए, तो वो धनात्मक वैल्यू क्या है, एक, क्योंकि वो x माइनस वन बराबर जीरो, तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी, प्लस वन, ठीक है ना। तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। इसी क्वेश्चन को जब हम यहाँ पे द्विघात समीकरण के रूप में इसको बना लिए थे यहाँ पे, तो इसको हल करने का ये तो गुणनखंड विधि था, हम चाहें तो इसको श्रीधराचार्य के सूत्र से भी हल कर सकते हैं। देखिए श्रीधराचार्य का सूत्र क्या है, श्रीधराचार्य ने बताया था कि जब कोई द्विघात समीकरण x square plus b x plus c बराबर जीरो के फॉर्म में हो तो उसका जो मूल होगा, जो उसके दो हल होंगे, क्योंकि द्विघात समीकरण तो इसके दो हल होंगे, त्रिघात समीकरण के तीन हल होंगे, द्विघात समीकरण दो हल होंगे, तो इसके जो दोनों हल होंगे उनको निकालने का इन्होंने फार्मूला बताया कि minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a, ये फार्मूला उन्होंने बताया। अब ए बी सी क्या है, ये गुणांक है, एक्स स्क्वायर का गुणांक जो होता है ए होता है, उसको हम ए की वैल्यू मानेंगे, जो एक्स का गुणांक है वो बी होता है, जो अचर पद होता है वो सी होता है। तो एक्स स्क्वायर का गुणांक एक है तो ए का मान एक हो गया, एक्स का गुणांक बी है, देखिए एक, तो यहाँ पे बी का मान एक हो गया, और सी का मान अचर पद है यहाँ पे क्या है, माइनस टू। तो श्रीधराचार्य सूत्र से क्या हो जाएगा, x बराबर minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a में हम क्या करेंगे, पुट करेंगे वैल्यू ए बी सी की। देखिए x इक्वल क्या होगा, माइनस यहाँ पे है तो माइनस हमने लिखा, बी की वैल्यू क्या है, वन है, तो यहाँ वन लिखा, प्लस माइनस लगाया, करणी बनाया, ठीक है, अंडर रूट बी स्क्वायर, बी क्या है वन है तो वन स्क्वायर, फिर माइनस है तो माइनस लिखा, फिर यहाँ फोर है तो फोर लिखा, ठीक है ना। फिर क्या है, ए है, ए की वैल्यू वन है तो देखिए वन लिखा है, सी है तो सी की वैल्यू यहाँ से माइनस टू पुट किया है, नीचे क्या है टू, और ए की वैल्यू क्या है वन, तो वन, सारी वैल्यू हमने पुट कर दिया, ठीक है। आगे देखते हैं, एक्स इक्वल क्या होगा, माइनस वन का माइनस वन प्लस माइनस का प्लस माइनस, अंडर रूट में एक का स्क्वायर क्या होगा, एक इकाई एक, एक ही होगा, ठीक है, और चार इकाई चार और चार दूनी आठ, तो ये माइनस और माइनस प्लस आठ, ठीक है ना। तो आठ और एक कितने हो गए, नौ हो गए, ठीक है ना। अब नौ का फैक्टर क्या हो जाएगा, तीन इंटू तीन, तो यहाँ तीन इंटू तीन होकर के क्या आ जाएगा, तीन बाहर आ जाएगा, तो इसलिए हमने यहाँ पे तीन बाहर लिख लिया, माइनस वन का माइनस वन प्लस माइनस बीच में प्लस माइनस, दो का दो, नीचे दो है, ठीक है। अब क्या होगा, यहाँ पे दो मान निकलेंगे, एक तो माइनस एक माइनस तीन और एक माइनस एक प्लस तीन, एक बार प्लस लेंगे एक बार माइनस लेंगे। तो यहाँ पे हमने लिखा एक्स बराबर माइनस वन प्लस तीन बटे दो, माइनस वन प्लस तीन बटे दो। दूसरा क्या होगा, minus one minus three by two, minus one minus three by two. अब तीन बड़ा है तो तीन में से एक घटा दीजिए, दो आ जाएगा प्लस में, ठीक है ना, ये प्लस में रहेगा। और तीन और एक क्या हो गया, चार, ये माइनस में होगा क्योंकि दोनों एक जैसे साइन है तो दोनों जुड़ जाएंगे, समान चिन्ह वाले पद जोड़े जाते हैं, ठीक है। इसको काट दीजिए, दो इकाई दो, एक बार में कट गया, ये दो दूनी चार, दो बार में कट गया, तो यहाँ क्या आ गया माइनस दो और ये एक आ गया, तो माइनस दो नेगेटिव वैल्यू आ गई, इसको हम क्या कर देंगे, अमान्य कर देंगे। तो एक्स बराबर क्या आ गया प्लस एक, जो कि हमारा इसका आंसर हो गया। तो आप इसी क्वेश्चन को हल करने के लिए यहाँ से गुणनखंड विधि से यहीं पे आंसर निकाल के छोड़ सकते हैं, या फिर अगर आपको ये नहीं समझ में आता फिर श्रीधराचार्य का सूत्र याद कर लीजिए, इससे हल करके यहाँ पे मान निकाल लीजिए, दोनों से एक ही आएगा, ठीक है ना, सेम वैल्यू आएंगी, बस हल करने का प्रोसेस दो अलग अलग है। आइए अब इसको ट्रिक के माध्यम से हल करते हैं। देखिए under root two minus under root two minus under root two पूरा इन्फिनाइट तक लिखा है, तो इसको हल करने के लिए कुछ भी नहीं करना, जो अंडर रूट में है संख्या उस दो को लिखना है, उसके फैक्टर करना है, तो दो इकाई दो, और ऐसे फैक्टर करने हैं जो कि कॉन्जिक्यूटिव नंबर हो, है ना, उसके जो दोनों नंबर हैं वो क्रमागत संख्याएं हो, यानी उनके बीच का अंतर जो हो सिर्फ एक हो, तो दो में से एक घटाएंगे तो एक आएगा, अंतर एक है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है कि दूसरा काम ये करना होता है कि इसमें करणी के अंदर में देखना होता है कि साइन कौन सा है, चिन्ह कौन सा है। अगर नेगेटिव है, माइनस है, तो छोटा वाला आंसर होगा, अगर पॉजिटिव है तो बड़ा वाला आंसर होगा। ये मैंने पिछली वीडियो में बनाया बताया हुआ है आपको, ठीक है। तो यहाँ देखिए, यहाँ पे छोटा वाला कौन है, वन है, और बड़ा वाला कौन है, टू है। जो बड़ा वाला होता है वो नेगेटिव वैल्यू आती है, जो छोटा वाला होता है वो पॉजिटिव वैल्यू आती है, है ना। अभी हमने हल करके आपको दिखाया, देखिए यहाँ पे क्या है कि x की दो वैल्यू आई है ना, एक नेगेटिव आई है माइनस टू और x की पॉजिटिव प्लस वन, ठीक है ना। तो अब यहाँ पे ट्रिक के माध्यम से हमने इसको ऑब्जर्व किया तो हमें पता चला कि जो छोटी वैल्यू है वही आंसर होगी, यानी इसका आंसर वन हो जाएगा, ठीक है। आइए इसमें और क्वेश्चन देखते हैं। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन मैंने लिख रखा है, under root forty two minus under root forty two minus under root forty two dot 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 infinite तक। अब इसका आंसर है, तो हम इसको ट्रेडिशनली ऐसे भी सॉल्व कर सकते हैं, और हम ट्रिक से कैसे करेंगे, फोर्टी टू लिखेंगे, फोर्टी टू का फैक्टर क्या होगा बताइए, बयालीस आना चाहिए, सात छः बयालीस, सात और छः, सात में छः गए कितने, एक, अंतर एक आ रहा है, माइनस का चिन्ह है तो माइनस चिन्ह रहता है तो कौन वाला आंसर होता है, बड़ा वाला छोटा वाला, छोटा वाला, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, सिक्स, ठीक है ना, इसका सिक्स आंसर है, ठीक। छप्पन किसके टेबल में आएगा भैया, आठ सत्ते छप्पन, आठ और सात, इसके दो फैक्टर क्या होंगे छप्पन के, आठ सत्ते छप्पन, और आठ में से अगर सात घटाइए तो एक अंतर एक आ रहा है। अब देखिए बीच में माइनस भी लगा है, तो माइनस लगा है तो बड़ा वाला आंसर तो होगा नहीं, कौन सा होगा, छोटा वाला, तो कौन सा छोटा वाला है, सात, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, सात, ठीक है। ऐसे ही बहत्तर है, तो बहत्तर का क्या होगा, नौ अठे बहत्तर, बहत्तर का फैक्टर क्या होगा, नौ अठे बहत्तर, नौ बड़ा है और आठ छोटा है, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, इसका आंसर आठ आएगा। क्लियर। नब्बे किसके टेबल में, दस नौ नब्बे, दस गुणे नौ बराबर नब्बे। अब इसमें बड़ा कौन है, दस, छोटा कौन है, नौ, चाहिए कौन सा, छोटा, क्यों, क्योंकि माइनस लगा हुआ है, तो इसका नाइन आंसर आ जाएगा, ठीक है। लास्ट देखते हैं, एक सौ दस किसके टेबल में आता है, ग्यारह दहा में एक सौ दस, तो इसमें ग्यारह बड़ा और दस छोटा, तो आंसर क्या होगा, बताने की जरूरत नहीं है, आप समझ गए होंगे, टेन होगा, ठीक है। इस तरह से हम ये ट्रिक से करते हैं। ये रही दूसरी ट्रिक जो आपको हमने बताया है ना, और इसको देखिए और एंजॉय के साथ इसको करिए और प्रसन्न रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों का, बने रहिए मेरे साथ, अगली वीडियो में फिर मिलेंगे एक नई ट्रिक के साथ। वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और लोगों के साथ शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद मित्रों।